हलवा खाना सबको बहुत पसंद होता है और इसे बनाना अगर आसान हो तो इसके खाने का मज़ा दुगना हो जाता है। आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ बहुत ही आसान और बहुत ही कम समय में बनने वाला सुपर हेल्दी बादाम हलवा की रेसिपी।
तो चलिए आज की बादाम हलवा की रेसिपी को शुरू करते हैं।
बादाम हलवा बनाने के लिए एक कप बादाम ले लेंगे और इसे हम गर्म पानी में एक घंटे के लिए भिगो के रख देंगे। एक घंटे बाद हम इसे पानी से निकाल के और इसका छिलका निकाल लेंगे। तो पानी में भिगोने के बाद ना इसका जो छिलका है वो बहुत ही आसानी से निकल जाता है। ये देखिए, तो इसी तरह सारे बादाम का छिलका निकाल लें और इसके बाद हम इसे ग्राइंडिंग जार में डाल देंगे। इसको ब्लेंड करने के लिए हम दूध का इस्तेमाल करेंगे। तो एक कप दूध डाल दें, रूम टेम्परेचर पे दूध डाला है मैंने, और इसे ब्लेंड कर लेंगे। तो यहाँ पे मैंने इन दोनों को ब्लेंड कर लिया है। अब हम इसे माइक्रोवेव से बाउल में डाल देंगे। इसके बाद हम इसमें डाल देंगे तीन बड़े चम्मच देसी घी। दोनों को अच्छे से मिक्स कर दें। और अब हम चलते हैं हलवा बनाने के प्रोसेस में।
आज की इस रेसिपी को हम LG charcoal healthy oven में बनाएंगे।
तो रेसिपी मैनुअल में जो इंस्ट्रक्शन है उसके हिसाब से हम इसे कुक करेंगे। तो यहाँ पे इसे मैंने LG charcoal healthy oven में रख दिया है। यहाँ पे ये मैंने मोड सेलेक्ट किया और उसके बाद ये नंबर सेलेक्ट करें। उसके बाद इंग्रेडिएंट्स की आपने जितनी क्वांटिटी इस्तेमाल की है उसके हिसाब से मोड सेलेक्ट करें। जैसे ये पहली बार बीप करेगा आप अवन को सावधानी से खोलें और इसके बाद हम इसे एक बार मिक्स कर देंगे। हमें ये हलवा दो पार्ट में बनाना है। मतलब जब पहली बार बीप करे तो आप इसे निकाल के ऐसे मिला दें और उसके बाद वापस माइक्रोवेव अवन में रख दें। ध्यान रहे कि बाउल जो है वो बहुत गर्म रहेगा तो आप हैंड ग्लव्स का इस्तेमाल करें। जैसे ही ये दूसरी बार बीप करेगा आपको इसे वापस खोलना है और इस बार आपको सिर्फ मिक्स नहीं करना है, इस बार आपको इसमें दूध और चीनी डालना है। तो यहाँ पे इतनी क्वांटिटी के लिए पाँच चम्मच चीनी का इस्तेमाल करें। इसके बाद तीन चौथाई कप दूध डाल दें और इन दोनों को अच्छे से मिला दें। जैसे ही दूध और चीनी जो है वो बादाम के मिक्सचर में अच्छे से मिक्स हो जाएगा, हम इसे वापस LG charcoal healthy oven में रख देंगे। इसे बंद करें और उसके बाद वापस स्टार्ट का बटन प्रेस करें। जैसे ही ये एंड हो जाएगा हम इसे सावधानी से निकालेंगे और उसके बाद इसे तुरंत नहीं सर्व करें, पाँच से छः मिनट के लिए आप इसे छोड़ दें। पाँच छः मिनट के बाद ये थोड़ा ठंडा हो जाएगा, तब आप इसे ऐसे मिक्स करें और ये हमारा सुपर टेस्टी हलवा जो है वो बनके तैयार हो गया है। ये आप देख सकते हैं। तब हम इसे सर्व कर लेते हैं। तो सर्व करने के लिए हम इसे एक डेजर्ट बाउल में निकाल लेंगे और इसके ऊपर हम कटा हुआ बादाम गार्निश कर देंगे, उससे ये दिखने में और भी अच्छा लगेगा। तो ये हमारा सुपर टेस्टी और हेल्दी Badam Ka Halwa बनके तैयार हो गया है। आप इसे ज़रूर ट्राई करें और ऐसे ही हेल्दी रेसिपीज़ के लिए आप LG India की वेबसाइट विजिट करें, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है।